हाई स्टुडेंट कैसे हैं आप माई नेम इस विद्या सागर सिर्वास्तो देखे स्टुडेंट आज हम लोग एक नया टापिक वेक्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं ठीक है और वेक्टर का मतलब होता है सदिस जिसमें डारेक्शन हो ठीक है तो सबसे पहले हम वो क्वांटिटी देखें जिसमें डारेक्शन नहीं होती है और उसको कहते हैं स्केलर फिजिकल क्वांटिटी स्केलर फिजिकल क्वांटिटी मिन्स होता स्टुडेंट आयसी फिजिकल क्वांटिटी जिसमें केवल मैग्निटीट होगा डारेक्शन नहीं होगी एफिजिकल क्वांटिटी फिज है वववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव नाट डाइरेक्षन ठीव इसमें केवल माइगनिट्यूड होगा कोई डाइरेक्षन नहीं होगी आएसी फिजिकल कॉन्टिटी को हम लोग क्या कहते हैं स्टुडेंट हम लोग कहते हैं स्केलर फिजिकल कॉन्टिटी स्केलर माइगनिट्यूड में क्या क्या होता है स्टुडेंट माइगनिट्यूड में क्या क्या होता है नियुमेरिकल वैलू आएंड यूनिट होती है पीछे में बता चुके हैं कि माइगनिट्यूड में क्या होता है numerical value and unit होती है ठीक है ना यानि physical quantity में numerical value होगी unit होगी यानि magnitude होगा लेकिन direction नहीं होगी I see physical quantity scalar quantity होगी ठीक है example ठीक एक्जामपल लेंथ पहली जो होती है अमारी length होती ठीक volume होता है ठीक speed होती है time होता है ठीक अब time से related जो भी होंगे time period frequency angular frequency frequency angular frequency energy heat pressure power ठीक ये सभी student का ऐसी physical quantity है scalar quantity है इन सभी physical quantity में किसी में भी direction नहीं होती है electric current याने current ठीक पोटेंसियल पोटेंसियल ये फार्म आफ एनर्जी पोटेंसियल एनर्जी का एक फार्म होता है ठीक है तो पोटेंसियल ये सभी scalar quantity है आप अलग-अलग chapter में इन्हें पढ़ेंगे जहां पढ़ेंगे वहां भी हम आपको बताएंगे कि काउन सी scalar है और काउन सी vector है ओके student तो ये टी सी करके हम लोग आगे चलते है ठीक है आप देखो student हम लोग देखेंगे vector physical quantity ठीक है एक quantity which have magnitude and direction both is known as vector physical quantity आईसी physical quantity जो magnitude और direction दोनों रखती है उसको हम लोग vector physical quantity कहते हैं ठीक है vector physical quantity में क्या होता है student कि इसमे magnitude भी होगा and direction भी होगी ठीक है यानि इसका मतलब होगा कि ये किसी fixed direction में जाएंगे हर direction में नहीं जाएंगे जैसे बम फोड़ देते हैं energy किसी भी direction में चले जाती है इनके साथ ऐसा नहीं होगा ठीक है ये एक fixed direction के लिए बने हुए है इन में fixed direction है इसलिए ये vector है ठीक vector में क्या क्या होँगे magnitude होँगे और direction होँगे आप magnitude माल लिजे हम लोग लिखते हैं displacement जैसे ठीक आप इस displacement में magnitude भी है और direction भी है तो हम लोग magnitude को vector की length के फार्म में represent करते हैं आइसे माल लेजे 5 unit इसकी length है तो 1, 2, 3, 4, 5 unit ये 5 unit इसकी length है ठीक है और इसकी direction इधर है तो arrow इधर बन जाएगी ठीक है अब ये vector हो गया student अगर ये arrow हटा दें तो ये scalar हो जाएगा यानि तब इसमें केवल magnitude होगा तो vector quantity वो होती है जिसमे magnitude और direction बहुत होते हैं एक्जामपल इसका देखते हैं student हम लोग एक्जामपल बहुत सारे हैं इसके खेक है एक तो यहाँ लिखाई है displacement कि वेलास्टी वेलास्टी डिस्प्लेस्मेंट वेलास्टी आएक्सेलरेशन वेलास्टी आएक्सेलरेशन फोर्स मोमेंटम आप यह मोमेंटम में कोई भी होगा linear या angular कोई भी मोमेंटम होगा दोनों होंगे ठीक मोमेंट आप फोर्स मोमेंट आप फोर्स ठीक इलेक्ट्रिक फिल्ड माइगनेटिक फिल्ड ठीक यह सभी हमारी वेक्टर क्वांटिटी एटी सी बहुत है आगे अभी जो पढ़ेगा हम लोग वहाँ वहाँ पढ़ेंगे हर चैप्टर में यह पढ़ते रहेंगे स्केलर और वेक्टर ठीक है फिजिक्स के हर चैप्टर में जो फिजिकल क्वांटिटी स्केलर होगी हम लोग डिफाइन के साथ उसमें देखेंगे वो स्केलर है और जो वेक्टर होगी उसमें देखेंगे कि वो वेक्टर है ठीक है तो एक्जामपल बहुत हैं इसके हम एक्जामपल में नहीं पढ़ रहे हैं आप एक्जामपल पढ़ते रहे हैं हम लोग देखेंगे कि वेक्टर का रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है आप देखो student हम लोग वेक्टरों का रिप्रेजेंटेशन देखेंगे कैसा होता है तो इसमें एक तो होती है स्टूडेंट लेंथ लेंथ आफ वेक्टर यह क्या रिप्रेजेंट करेगी माइगनिट्यूड आफ दे वेक्टर माइगनिट्यूड आफ दे वेक्टर जो वेक्टर की लेंथ होगी जैसे माल लेजे यह हमने बना दिया ऐसे ठीक तो इसकी लेंथ जितनी होगी माल लेजे फोर सेंटिमीटर है तो फोर यूनिट अब जो यूनिट रहेगी वही यूनिट लिखी जाएगी फोर्स होगा फोर्स लिखा जाएगा मूमेंटम होगा मूमेंटम लिखा जाएगा ठीक है तो जो यूनिट रहेगी उसकी फोर्स की यूनिट निउटन होगी यह direction आई रो लगेगी यह fix direction में जाएगा अगर यह कोई vector A है तो इसको हम लोग ऐसे represent करते हैं student ऐसे किसी भी vector के उपर आई रो लगा करके उसको represent कर देते हैं जो इसका symbol है जैसे force को हमें represent करना ठेप तो force को हम लोग लिखते हैं vector F ठेख है आईसे ही momentum को हमें represent करना है momentum linear ठेख लीनियर मोमेंटम को हम लोग P लिखते हैं तो आईसे लिखते हैं vector लगा करके ठेख आप देखो student हम लोग देखेंगे types of vectors और इसमें हमारे जो vector के type है जनरली हमने लिख दिया है equal vectors, opposite vectors, unit vectors, null vector ठीक है इतने तरह के हम लोग vector पढ़ते हैं तो एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे student पहला हम लोग देखते हैं पहला equal vector क्या होते हैं if magnitude and direction both are equal of two vectors then vectors is known as equal vectors यदि किन्हीं दो vector की दिशाएं और परिमाड दोनों समान हो यानि direction and magnitude both are equal, दोनों equal हैं then vector is known as equal vector पर तब vector को हम लोग equal vector कहते हैं यानि क्या-क्या equal vector का होगा ये एक vector है और ये दूसरा vector ठीक है length 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 ठीक, आप इसमें क्या होता है student ये जो vector होते हैं ये parallel होते हैं क्या होते हैं पाइरलेल वेक्टर होते हैं क्योंकि इनकी magnitude, direction दोनों से होती है तो जो इसकी direction होगी वही उसकी direction होगी तो ये vector A हमारा होता है ये vector B होता है इनको हम लोग लिखते हैं vector A is equal to vector B ठीक है student दूसरा हम लोग देखेंगे student opposite vector ठीक है और इसमें हम लोग क्या देखेंगे student if magnitude of two vectors are equal what direction is opposite then vector is known as opposite vector if magnitude of two vectors are equal and directions are opposite then vector is known as opposite vector यानि क्या equal हुआ student magnitude तो शेम है लेकिन direction आपोजिट है ठीक है magnitude same है लेकिन direction क्या है आपोजिट है ठीक है यानी एक देखें ऊपर जा रहा है एक नीचे जा रहा है यह अगर यह vector A है student और यह vector B है तो यह दोनों vector क्या होते हैं opposite vector होते हैं यानि opposite होने का मतलब हमारा कि vector A is equal to minus का vector B होगा vector A हमारा जो होगा वो vector B के minus होगा negative होगा ठीक है इसका मतलब ये दोनों vector magnitude में तो same होंगे लिए आएसे vector को हम लोग anti-parallel vector कहते हैं anti-parallel vector anti-parallel vector कहोन होते हैं opposite vector होंगे इनकी direction opposite होगी 180 degree पर होगी एक अगर direction में पूरब जा रहा होगा तो दूसरा पस्चिम जा रहा होगा ठीक है लेकिन magnitude यानि जो इसकी length है vector की दोनों की ये same होगी ठीक है student तीसरा हम लोग देखेंगे unit vector ठीक है अब unit vector क्या होते है student अगर जैसी ये हमारा vector है student ठीक है किसी vector से उसके magnitude से उसी vector को divide कर दें किसको divide कर दें किसी vector को उसके magnitude से ही divide कर दें तो जो ratio निकल के आता है उसी को हम लोग unit vector कहते है ठीक है the ratio of the ratio of a vector with its magnitude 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 is known as known as unit vector ठीक है ठीक है एक ऐसा वेक्टर ठीक है जो जिसमें उसी के magnitude से उसको divide कर दिया जाया उसको हम लोग unit vector कहते हैं ठीक है आप देखो student for a vector a ठीक है आप vector a के लिए देखे unit vector इसका कैसे लिखते है unit vector तो इसको इसी के उपर कैफ लगा देते है ठीक है और हमें इसी vector a को इसके ही magnitude से divide करना है तो magnitude का symbol यहाँ आईसे लिखते है ठीक है आईसे mod लगा देते हैं vector के उपर तो यह magnitude हो गया और इसी को कहीं कहीं आईसे भी लिखते हैं vector a upon a लिखते है ठीक है यानि अगर हम यहाँ से vector a का formula unit vector के term में लिखेंगे तो हम लोग ऐसे लिखेंगे vector a is equal to a का unit vector into a लिखेंगे ठीक है आईसे हम लोग vector इसका denote करेंगे vector a is equal to a का बेक्टर into a लिखेंगे आईसे ही unit vector for b vector unit vector इसका हो जाएगा vector b का इसका है is equal to vector b upon b लिखेंगे या ऐसे लिख सकते हैं vector b upon vector b mod ऐसे लिख सकते हैं ठीक है यानि अगर यहाँ से हम लोग vector b को लिखेंगे तो हम लोग vector b को ऐसे लिखेंगे unit vector of vector b into b लिखेंगे आईसे लिखेंगे जो है ठीक है student आप देखो student जो हमारे three axis है student कौन कौन से axis है यह हमारा x axis है इधर हम लोग y axis दिखाते हैं इधर दिखाते हैं z axis ठीक है यह three axis हमारे है ठीक है छोटा कर देते हैं काम इतने हमारा हो जाएगा अब इसमें देखो student इनके axe के अपने जो वेकटर होते हैं उन इट वेकटर उनको आर्थो गोनल यूनिट वेकटर कहते हैं क्या कहते हैं और्थो गोनल यूनिट वेक्टर्स और ये यूनिट वेक्टर्स होते हैं इस्टुडेंट x direction के लिए i कैफ होता है y direction के लिए j कैफ होता है और z direction के लिए k कैफ होता ये एक बार याद कर लिए student बार बार आपके काम आएंगे क्योंकि ये बदल नहीं सकते कभी x axis के along जो हमारा x axis है उसके along unit vector i कैफ होगा y axis के along unit vector j कैफ लिखा जाता है small j है और z axis के along unit vector k कैफ लिखा जाता है ठीक है आप यहाँ देखो student हम लोग इनकी property देखें unit vector क्या होती है properties of unit vectors तो पहला हम लोग इसमें देखेंगे student कि इनका जो magnitude है magnitude कितना होता है one होता है किसी भी unit vector का magnitude कितना होता है one होता है ध्यान रखेगा unit vector का magnitude है यह बी नहीं है यह यह बी जो है वो बी वेक्टर का magnitude है unit vector जो है उसका magnitude one होता direction of unit vector direction of unit vector is the direction of vector is the direction of vectors जो vector है जिसका unit vector निकाल रहे है उसी की direction होगी ठीक है direction of direction of a कैप vector यानि a कैप हमारा unit vector है इसकी direction कैसी होगी यह होगी direction of a होगी direction of a होगी जो a vector की direction होगी वही unit vector की direction होगी ठीव अच्छा direction आप b कैप direction of बीक है और यह कैसी होगी यह होगी direction of vector b direction of vector b ठीक है तो direction of unit vector is the direction of vector जो vector है उसी की direction उसके unit vector की direction होगी दोनों सेम होगी ठीक है आप हम लोग देखेंगे student null vector ठीक है null vector को हम लोग कहते हैं zero vector क्या कहते हैं zero vector ठीक आप देखो student zero vector एक imaginary vector है इसमें कोई magnitude नहीं होता जिसका magnitude zero होगा तो ये vector को violence करने के लिए इसकी आव सकता है ठीक है तो ये बिल्कुल nil नहीं है null तो है लेकिन nil नहीं है ध्यान रखियेगा इसका तो null vector क्या होगा if magnitude if magnitude of a vector is zero then vector is known as null vector अगर किसी vector का magnitude zero है तो वो null vector कहलाता है ठीक है तो यानि null vector का क्या होता है magnitude is zero magnitude is zero किसी भी null vector का magnitude कितना होता है zero होता है ठीक और direction जब इसमें कोई magnitude नहीं तो direction तो बेमानी है बताना लेकिन इसकी direction indefinite होती है अनिस्चित होती है ठीक है direction indefinite है अनिस्चित है इसकी direction fix कोई direction नहीं होगी आप देखो student null vector का जैसे इसको हम लोग represent करते है ऐसे zero vector से इसका represent ऐसे करते है ठीक इसको representation कैसे करते है ऐसे zero के उपर vector लगा करके करते है अच्छा कहां कहां यह मिल सकता student तो यहां देखे student अगर दो equal vector है ऐसे vector a is equal to vector b तो यहां null vector हमें मिलेगा अगर b vector को हम यह में से minus कर देए ऐसे लिखें तो b इधर आजाएगा तो इधर zero आएगा लेकिन अब इधर तो vector quantity है तो यहां पर इसको vector लगा के balance करते हैं ठीक है इसकी कोई direction नहीं होती कोई magnitude नहीं होता कुछ नहीं होता इसमें ठीक है 00 होता है ठीक है आप देखो student हम लोग null vector की properties देखेंगे ठीक है आप इस properties में हम लोगों का पहला जो vector है student null vector उसकी पहली property तो यहीं लिखी है माइगनिट्यूड जीरो माइगनिट्यूड इस जीरो कि माइगनिट्यूड जीरो है दूसरी property भी यहाँ लिखी है direction is indefinite direction is indefinite direction is indefinite और तीसरा देखेंगे तीसरी property भी यहाँ लिखी है यहाँ देखेंगे difference of two equal vector is null vector difference of two equal vector vector is null vector ठीप किने दो equal vector का difference जो होता है वो null vector होता है यहाँ इफ vector a is equal to vector b then vector a minus vector b is equal to null vector zero vector ठीक है आप देखो student अगली property देखो the sum of two opposite vectors is null vector याने sum of two opposite vectors हाँ हाँ sum of two opposite vector is null vector ठीक किने दो opposite vector का अगर sum होगा तो वो null vector होगा ठीक है जैसे देखो student vector a और vector b अगर opposite है तो हम लोग लिखते है vector a is equal to minus vector b opposite vector का आप इसको इधर कर दो तो आएड हो जागा student vector a plus vector b is equal to null vector ठीक यहाँ देखो student अगला the product of the product of any number with null vector is null vector the product of product of any number with null vector with null vector is null vector number or null vector the product of any number with null vector is zero vector यानि कोई नंबर यन है इसका हम लोग null vector साथ multiply कर दें तो zero vector होता है ठेक है आएसे ही and आदर हम दूसरी property देखें तो दूसरी property में यहां क्या होता है student कि अगर हम किसी number को number से null vector को divide कर दें तो यह result भी null vector ही रहता ठेक है और अगर हम किसी null vector से किसी को divide कर दें तो वो possible नहीं होता है यानि अगर हम किसी number को null vector से divide कर दें तो infinitive तो यह इसको हम लोग आप परिभासित बोलते हैं यह दिखाने की भी जरूरत नहीं होती है क्योंकि किसी को भी 0 से divide नहीं किया जा सकता है ठीक है आप देखो student हमने पीछे आपको इसमें बताए दिया अगर किसी vector के साथ null vector को add कर दें तो इस vector पर कोई effect नहीं पढ़ता है यानि result vector यह आता है अगर हम किसी vector b के साथ b से null vector को minus कर दें तब भी v vector आता है यह सारी properties है इसकी आप सब properties की null vector की note करिए और खुद त्यार करिए ठीक है यानि null vector की इतनी property हमने आपको बताई ठीक है ok student कि दूए रहो देंट यह को शुद देंट रहो आता है के साथ बताः है आता है साथ पज़र नवह भी है प्लावब्ड़र प्लावजवाँ प्लावशए